मिठे मिठे प्यारे प्यारे इसलामी भाई हों और प्यारी प्यारी भेनों तवज्जों फर्माई हैं अल्लाह अजवजर आपको दीन और दुनिया के नेक कामों में बर्कत दे हमारे प्यारे आका मुहम्मद सलललाहु अलेही वस्तलम की आकों की ठंड़क नमाज कायम करने की तुफिक दे आशा करते हैं कि आप खुश और सेहत मंद होंगे तलबा कोई भी हो लड़के या लड़किया दुनिया भर में पढ़ने की जानी बर पुर अंदाज से माईल है और अपनी तरकी के लिए कुशा है सब अपने अपने तवर पर मश्रूफे अमल है लेकिन हमें ये बात कहने में कोई शर्मन नहीं के लड़कों के मुकाबले में लड़कियां पढ़ाई की तरफ जादा माईल है और अपनी दिल्चस्पी की बुनियाद पर मुक्तलिप सोयवों में बहतरिन कारकरदगी पेश कर रही है जकबे लड़कों में ऐसे भी है जो वाले देन की जबरदस्ती या सक्ती की बिनापर पढ़ाए जा रहे है वरना ऐसी तादाद भी है कि अगर उन्हें मुका दिया जाए तो वो पढ़ने के इलावा दुनिया के तमाम मशाखिल अपनाने के लिए हमावक्त तयार है किसी भी मौशरे की बका और तरकी के लिए मर्द और अवरत दोनों का किरदार अपनी जगह एहमियत रखता है अवरत को जब तालिम के जेवर से आरास्ता किया जाए ओ जिंदगी के मुक्तलिफ शोयवों में अपनी काबिलियत और सलाहियतों को बरुय कार ला सकेगी मौशरे में मुस्बत अब्दिली का खाव उस वक्त तक शर्मिंदा ताबिर नहीं हो सकता जब तक लड़के और लड़कियां दोनों अपनी अपनी जिम्मेदारियां पूरी करने की कोशिश ना करें अगर हम जिंदगी के मुक्तलिफ शोयवों पर नजर डाले तो इल्म होगा कि खवा दिन बाद शोयवों पर हावी है इसे साबित होता है कि एक अवरत को तालिम देना पूरे मौशरे को सवारने के बराबर है अवरत एक फर्द नहीं बलके एक मकतब है लड़के लड़कियों के मुकाबले में तालिमे मैदान में निजबतन कम कामयाबे हासिल कर पाते है लड़के अपना जादा वक्त वीडियो गेम्स खेलने पर लगाते है उसके मुकाबले में लड़किया बहतरिन तालिमी करियर रखती है मेहनच जो भी करेगा ओ आगे होगा चाहे लड़का हो या लड़की अगर लड़के भी लड़कियों की तरह हम मेहनच करेंगे तो यकिनन ओ भी तालिम के मैदान में आगे होंगे तालिम के मामले में अक्सर वाले देन लड़कों पर जादा तवच्चो देते है बनिजबत लड़कियों के उनका एक ख्याल ये होता है कि लड़के ही उनका मुस्तक्बिल है और वारिस है इसलिए उनको पड़ा लिका कर काबिल बनाया जाना चाहिए और लड़कियों की तालिम के मामले में जहने पस्मांदगी का तनासुब जादा है माबाप ये समझते है कि उनके हाथ पिले करने है फिर जादा तालिम क्यों ये एक उमूमी सोच है इसका जवाब ये है कि मुआशरे में लड़कियों का तालिम यापता होना नहायद जरूरी है ताके वो किसी पर इंसहार की बजाए एक जिम्मेदार शहरी बने और मुलक वो मिलत के लिए एक सरमाया साबित हो सकी तालिम के बगेर मुआशरे में सुधार का तसवर खुजूल है तालिम ही ओ जेवर है जिसके जरीए अखलाक वो किरदार को समारा जा सकता है लड़कियों की तालीम मुआशरे में हकीकी तब्दिली का सबब बन सकती है घर ग्रहस्ती से जंग के मैदान तक, तालीम से अदालक, शिफा खानों में मशिहाई तक और साइंस के मैदान में इजादात तक, तारीक उसके किरदार और कारनामों से सजी हुई है अउरत जहन और जिस्मानी एतबार से अगर इस काबिल है कि अपनी घरेलू जमेदारियों को पुरा करने के साथ साथ अपनी जरूरियाद और तालीमी काबिलियत के मुताबिक कोई काम कर सके तो उसे पाबंद करना कहा की दानिशमंडी है याद रखिए मर्दों की तरह तालीम आउरत का भी मुकमल हक है सोच बद्धिये आउरत को भी पढ़ाएए लड़की के और जादा तवज्जो दीजिए